हम लोग जब वाटर कलर करते हैं तो हम लोग फ़र्स्ट में ही डर जाते हैं कि यार कर रहे हैं, गलती ना हो जाए, जिसके वजह से हम लोग बहुत पकड़ पकड़ के करने लगते हैं। लेकिन हम लोग का पहला गलती यही हो जाता है कि हम लोग ये सोच लेते हैं कि गलती ना हो जाए। अरे यार गलती नहीं होगा तो हम लोग सीखेंगे कैसे? गलती होगा तभी ना हमें पता चलेगा कि कहाँ गलती ना करें। तो उसके वजह से गलती करने समय हम लोग को ये सोचना होगा कि ये चीज़ करने से ये गलती हो गया, अब आगे ये गलती नहीं करना है, ये चीज़ को हम लोग को समझना होगा। तो हम लोग पहले ही सोच लेते हैं कि गलती ना हो जाए, जिसके वजह से पकड़ पकड़ के, अरे जब गलती नहीं होगा तो सीखेंगे कैसे? तो उसके लिए हमें करना क्या होगा, बहुत सारा painting बनाना होगा, गलत सही, लेकिन बनाते समय हम लोग को समझना होगा कि क्या करने से गलत हो रहा है, मतलब painting कैसे हार्ड, कौन सा कलर हम लोग ज़्यादा यूज़ कर ले रहे हैं जिसकी वजह से हम लोग का painting हार्ड हो जा रहा है और उसके बाद वो देखने में ख़राब लग रहा है। तो वो फिर उस चीज़ को सुधारना है कि नहीं, बैलेंस करना है। फर्स्ट टोन तो हम लोग दे देते हैं, लेकिन सेकंड टोन में ही हम लोग खिंचा देते painting. तो समझना ये कि आपका जितना काम हो रहा है वो फर्स्ट टोन में ही आधा से ज़्यादा कंप्लीट हो जाना चाहिए और सेकंड टोन में टूक टाक कलर देंगे, जिसके वजह से मतलब उतना कलर नहीं देना है। सेकंड टोन टूक टाक painting निकालने के लिए दिया जाता है। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट कर कर दिखाया जाए। हम लोग करते समय डर जाते हैं, तो वो डर को पहले निकालना है और बेझिझक काम को करना है, तब जाकर आपका काम अच्छा होगा। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
आप लोग में से बहुत जन सोच रहे होंगे कि मैंने पूरा पेपर को गीला कर दिया है, तो आप लोग भी अगर करने जाए painting को बनाए तो क्या मैं पेपर को गीला करके बनाऊँगा तो ही अच्छा होगा, या बहुत जन सोच रहे होंगे कि मैं शायद गीला नहीं करता होऊँगा तो जिसके वजह से मेरा painting में ज़्यादा इम्प्रूव नहीं हो पा रहा है। तो ऐसा कोई बात नहीं है, मैंने पूरा प्लानिंग कर लिया है कि मुझे करना कैसे। देखिए आप टोन दे दे कर भी काम कर सकते हैं, एक होता है कि आपका गीला रहेगा पेपर उसमें भी काम कर सकते हैं। तो टोन देकर आप काम कर रहे हैं तो उसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि आप पेपर को गीला करके ही करें। आप एक नॉर्मल कलर देकर, जैसे आपको जहाँ जहाँ कलर देना है देकर आप धीरे धीरे टोन बैठा कर भी काम कर सकते हैं। और मैंने जैसे कि मुझे पूरा painting में कलरफुल चाहिए और एक दूसरे में मिला हुआ चाहिए, तो जिसके वजह से मैंने पूरा पानी दे दिया। और अब मेरा जितना काम होगा, जो भी काम करूँगा वो पेपर भीगा रहते हुए ही करूँगा। सेकंड टोन भी देना है तो मुझे थोड़ा पेपर तो भीगा चाहिए ही। पूरा पेपर मतलब सूख जाने के बाद अगर करेंगे तो वो दाग दाग रह जाएगा, जिसकी वजह से मैंने पूरा पेपर को गीला कर दिया। और सेकंड टोन जब भी देंगे तो सेकंड टोन में भी गीला में ही काम करेंगे। ठीक है, चलिए आगे वीडियो को देखते हैं। डरना नहीं है, बेझिझक काम करते जाने आए, ठीक है, डरना नहीं है।
ये हुआ तो है, लेकिन ऐसा लग रहा है इसका पत्ता नहीं निकला है, सब एक के संग एक मिल गया है। तो इसका फॉर्म को तोड़ना होगा, तो मुझे कहीं कहीं डीप बैठाना होगा, तो वही डीप को चलिए करते हैं। मतलब इसका पत्ता को थोड़ा दिखाना होगा, कहाँ कहीं लाइट तो कहीं डीप, वही दिखाना होगा। तो चलिए करते हैं। सबसे इजी और आसान तरीका में गाछ का डाल कैसे बनाएंगे, मतलब उस ऐसा लगे कि वो गाछ का डाल है लेकिन उस पर लाइट पड़ा है, सबसे इजी तो कैसे बनाएंगे चलिए वो देखते हैं। और ये हमेशा याद रखिएगा कि हमेशा पेपर आपका जब गीला रहे तभी आप ऐसा कर, करें, नहीं तो सूखा रहने के बाद आप कीजिएगा तो वो ऐसे नहीं होगा। तो ब्रश को उल्टा करके बस ऐसे धागी टानना है। चलिए आप दिखाते हैं।
पेड़ हमारा हो ही चुका है, बस नीचे का ज़मीन में थोड़ा टुक टाक काम करने से हो ही जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं। ये हमारा painting कंप्लीट हो चुका है और आशा करते हैं कि आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और आप लोग इससे कुछ भी सीख पाए होंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड को भी शेयर कर दे कि वो भी लोग कुछ सीख पाएँ।